नमो नारायण मित्रों, मैं राहुलेश्वर स्वागत करता हूं आपका Bhagya Manthan में। आज हम आपको छह मुखी रुद्राक्ष के बारे में जानकारी देंगे और बताएंगे कि कौन से जन्म नक्षत्र, जन्म लग्न और जन्म राशि वाला जातक इसे धारण कर सकता है, और साथ में यह भी बताएंगे कि शिव महापुराण का वह कौन सा मंत्र है जिससे छह मुखी रुद्राक्ष को सिद्ध किया जाता है। छह मुखी रुद्राक्ष को कार्तिकेय भगवान का स्वरूप माना जाता है। नवग्रहों में शुक्र ग्रह इसके संचालक हैं, जो कि धन, संपत्ति, आकर्षण, ऐश्वर्य, सौभाग्य, भोग विलास, प्रेम, संगीत, जीवन साथी, सुंदरता, काम वासना और सभी प्रकार की भौतिक सुख सुविधाओं के कारक ग्रह माने जाते हैं। शुक्र ग्रह का शुभ प्रभाव जातक को राजा जैसा वैभव और मान प्रतिष्ठा दिलवाता है और अशुभ प्रभाव रोगी और परिवार में अशांति व कलेश का कारण बनता है। छह मुखी रुद्राक्ष धारण करने वाले व्यक्ति को माता लक्ष्मी का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। भगवान कार्तिकेय स्वरूप होने के कारण इसको धारण करने से जातक के पराक्रम में वृद्धि होती है। जो लोग भीड़ में जाने से घबराते हैं और जिन लोगों को सभा संबोधन में घबराहट होती है, उनके लिए इस रुद्राक्ष को धारण करना बहुत शुभ साबित होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शुक्र ग्रह यदि जन्म कुंडली में कमजोर हो तो नेत्रों में विकार, यौन रोग, मूत्र रोग, मुंह संबंधी रोग, लीवर रोग, पेट की आंतों के रोग शरीर में बढ़ते हैं। शुक्र ग्रह की शांति हेतु और ऊपर बताए रोगों से बचाव हेतु छह मुखी रुद्राक्ष धारण करना बहुत कारगर सिद्ध होता है। छह मुखी रुद्राक्ष पर शुक्र ग्रह का आधिपत्य आता है, इसलिए जो लोग शुक्र से संबंधित कार्यों में लिप्त हैं उनके लिए भी छह मुखी रुद्राक्ष धारण बहुत शुभ साबित होता है। जो लोग बैंकिंग, फाइनेंस, वित्त नियंत्रक, शेयर मार्केट, स्वर्ण व्यापारी, आर्थिक सलाहकार, होम लोन, गोल्ड लोन, नवरत्नों का व्यवसाय, दुर्लभ चीज़ों का व्यवसाय, प्रॉपर्टी डीलिंग, फिल्म निर्माण, विज्ञापन, सौंदर्य प्रसाधन, इत्र, फूलों का वस्त्र निर्माण, वस्त्रों की प्रिंटिंग, लकड़ी संबंधी व्यवसाय में लिप्त हों, उनके लिए छह मुखी रुद्राक्ष धारण करना बहुत शुभ साबित होता है। जन्म कुंडली में जब शुक्र ग्रह खराब स्थिति में हो, जैसे कि अपनी नीच राशि कन्या में हो, सूर्य के साथ किसी खराब भाव में बैठा हो, शत्रु राशि में विराजमान हो, शत्रु ग्रह के साथ हो, क्रूर ग्रह की दृष्टि प्रभाव में हो, तो छह मुखी रुद्राक्ष धारण करना शुभ साबित हो सकता है। छह मुखी रुद्राक्ष के संबंध में कुछ और विशेष बातें जानिए। पहला, जिनका जन्म नक्षत्र भरणी, पूर्वा फाल्गुनी, पूर्वा खाड़ा हो, वह लोग निसंकोच छह मुखी रुद्राक्ष धारण कर सकते हैं। दूसरा, जिनका जन्म लग्न व जन्म राशि वृषभ व तुला हो, वो लोग भी छह मुखी रुद्राक्ष धारण कर सकते हैं। तीसरा, जो लोग भीड़ में जाने से डरते हैं और सभाओं को संबोधित करने में असहजता महसूस करते हैं, उनको विधि विधान से छह मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। चौथा, जिन लोगों को नज़र दोष ज़्यादा प्रभावित करता है, उनके लिए छह मुखी रुद्राक्ष बहुत लाभदायक सिद्ध होता है। पांचवा, जिन लोगों को अकारण जीवन साथी से अत्यधिक झगड़ा होता रहता है, उनके लिए भी छह मुखी रुद्राक्ष धारण करना शुभ साबित होता है। छठा, अंक शास्त्र के अनुसार जिनका मूलांक व भाग्यांक छह हो, उन लोगों को भी छह मुखी रुद्राक्ष जरूर धारण करना चाहिए। सातवां, छह मुखी रुद्राक्ष नेत्रों में रोग, यौन रोग, मूत्र रोग, मुंह संबंधी रोग, लीवर रोग, पेट की आंतों के रोगों को ठीक करने में सहायक होता है। आठवां, छह मुखी रुद्राक्ष को सिद्ध करने का मंत्र जो शिव महापुराण में बताया गया है, वह इस प्रकार है। ओम ह्रीं हुम नमः। ओम ह्रीं हुम नमः। नवा, रुद्राक्ष को सदैव शुक्ल पक्षीय सोमवार के दिन शिवलिंग का अभिषेक करने के पश्चात पहनना चाहिए। कई जगह रुद्राक्ष के संबंध में यह बातें कही जाती हैं कि रुद्राक्ष धारण मात्र से ही नर हत्या जैसे पाप भी नष्ट हो जाते हैं, परंतु मैं निजी रूप से यह नहीं मानता। रुद्राक्ष धारण करने से पाप मुक्त होने के मार्गों का ज्ञान होता है और साथ में हम मानसिक और आत्मिक रूप से मजबूत होते हैं, जिससे हम बुरे कर्म फलों को सरलता से भोग पाएं। प्रत्येक प्राणी को अपने कर्मों का फल भोगना ही पड़ता है और यह अकाट्य सत्य है। इसी के साथ मैं आज के लिए आपसे आज्ञा चाहता हूं। कल फिर मिलेंगे Bhagya Manthan में। आपका जीवन शुभ व मंगलमय हो। नमो नारायण।